हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताएंगे कि आप Group d को कैसे क्रैक कर सकते हैं। Group d को क्रैक करने से पहले Group d का क्या सिलेबस है, किस टॉपिक से कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाता है, Group d का क्या पैटर्न है, इन सभी बातों को जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। यदि आप इसके पैटर्न को समझ जाते हैं तो आप आसानी से Group d को क्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों इस समय एनटीपीसी का एग्ज़ाम चल रहा है। इसके कुछ दिनों के बाद 10 से 15 दिनों के बाद आपका Group d का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों इसके पहले सिलेबस को देखते हैं। सिलेबस को देखने के बाद आपको कौन सी बुक पढ़ना चाहिए, कौन सी बुक से आपको प्रैक्टिस करें जो एग्ज़ाम के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और पहले सबसे पहले देख लेते हैं कि किस टॉपिक से कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे। दोस्तों आपका है मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स जो दोस्तों है 25 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। रीजनिंग से 30 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। जनरल साइंस से 25 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। current affairs से 20 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। टोटल दोस्तों आपका 100 नंबर का क्वेश्चन आएगा। 100 नंबर का जो क्वेश्चन होगा 100 नंबर का होगा। आपको जो समय मिलेगा 90 मिनट का होगा। और दोस्तों इसमें जो माइनस मार्किंग होती है आपकी वन बाई थर्ड होता है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। ये तो Group d का टॉपिक है कि इस, इस टॉपिक से इतने इतने नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि मैथमेटिक्स की तैयारी कैसे करें। दोस्तों इस वीडियो का आप स्टार्टिंग से देख के लास्ट तक देखें। आपको वीडियो के लास्ट में आपको बुक के बारे में पूरा बताया जाएगा भली भांति। दोस्तों आपका है मैथ की तैयारी कैसे करें। तो जो मैथमेटिक्स होता है ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है दोस्तों, ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। दोस्तों इसको पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है, यदि आप मैथमेटिक्स पढ़ चुके हैं तो क्या करें कि आप अधिक से अधिक प्रैक्टिस करें। यदि आप मैथमेटिक्स नहीं पढ़े हैं तो आप साहिल सर के लेक्चर को देख सकते हैं, जो वाईफाई स्टडी पे इनके सभी लेक्चर मिल जाएंगे। और इस समय एक crack, crash course group d के लिए स्टार्ट किया गया है, वो भी जाके आप देख सकते हैं। यदि आप पढ़ चुके हैं तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है, आपको बस बुक बता देंगे, उसको अधिक से अधिक प्रैक्टिस कीजिए और सभी फार्मूले को एक जगह लिख के उसको प्रैक्टिस कीजिए। दोस्तों यदि मैथमेटिक्स अच्छे से आ, आपको आ रहा है तो उसमें से 22 से 25 नंबर लाना आपके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट टॉपिक है रीजनिंग। रीजनिंग दोस्तों मैक्सिमम जो स्टूडेंट होते हैं वो 25 प्लस 30 में 25 प्लस कर ले जाते हैं। ये भी एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है दोस्तों। यदि तीस, ये 30 नंबर का आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आएगा जिसमें से आपको 28 से 29 नंबर लाना है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आप यदि मैं रीजनिंग पढ़े हैं तो अधिक से अधिक प्रैक्टिस कीजिए। और किस बुक से करना है ये आपको इस वीडियो के लास्ट में बताया गया है। यदि आप रीजनिंग अभी तक नहीं पढ़े हैं तो क्या करना है कि आप ऑनलाइन क्लासेस जैसे हितेश सर का जो वाईफाई पे मिल जाएगा या एग्जामपुर पे जो सर अच्छे पढ़ाते हैं वहाँ से जाके आप इनके क्लासेस को देख सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं। अब जीएस की तैयारी कैसे करें। जीएस की तैयारी जो ये तो स्कोरिंग एक सब्जेक्ट नहीं माना जाएगा क्योंकि इसमें मैक्सिमम जो स्टूडेंट होते हैं 25 और 20 के बीच में सिमट जाते हैं। दोस्तों यदि आपको 20 नंबर यानी कि 25 में 20 नंबर लाना है तो इसके लिए आपको अधिक से अधिक तो प्रैक्टिस करना ही है। इसके साथ आप क्या करें कि ऑनलाइन क्लासेस पे जाएं, वहाँ पे सिप्रा मैम या उनके साथ में क्या है कि एग्जामपुर के जो सर हैं विवेक सर, उनके लेक्चर को देखें और उनका नोट्स बनाएं और उस जो नोट्स बनाएं उस पर अधिक से अधिक रिवीजन करें और प्रैक्टिस करें। सबसे अच्छा फार्मूला होता है किसी भी एग्ज़ाम क्रैक करने कि उनके पैटर्न को समझ लें और उस, उस पर अधिक से अधिक आप प्रैक्टिस, जितना अधिक से अधिक आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप क्या करेंगे कि अच्छे से एग्ज़ाम के पैटर्न को समझेंगे और एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं। आपका नेक्स्ट टॉपिक है कि जीए की तैयारी कैसे करें, यानी जनरल अवेयरनेस की तैयारी कैसे करें। दोस्तों जनरल अवेयरनेस में आप थोड़ा भी मेहनत करते हैं तो 15 नंबर ला सकते हैं। दोस्तों पंद्रह नंबर ला, पंद्रह नंबर लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जनरल अवेयरनेस में क्या होता है कि current affairs का जो टॉपिक होता है कम से कम 14 से 15 नंबर होता है और जो 5 या 6 नंबर होता है उसमें दोस्तों आपका ज्योग्राफी आ जाता है, पॉलिटी आ जाएगा, ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री, इन सभी जो स्टैटिक जीके हो गया, इन सभी से ये टॉपिक आपको पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन। और यदि आप अभी तक अच्छे से नहीं पढ़े हैं तो ऑनलाइन क्लासेस पढ़ना चाहते हैं तो एग्जामपुर चले जाइए, एग्जामपुर के चैनल पर जाइए और वहाँ पे विवेक सर के द्वारा current affairs अच्छे तरह से पढ़ाया जाता है। यदि आप किसी अन्य चैनल को प्रीफर करते हैं तो उसी चैनल से आप मंथली current affairs देखिए। तो दोस्तों यहाँ पे तो आपके हो गए general awareness, math, current affairs, ये कैसे पढ़ें, कितने नंबर का पूछा जाएगा, कितने नंबर आप स्कोर करने का टारगेट बनाना है, ये सभी बातें हो गई। आप, आपको बुक बता देते हैं कि किस बुक को ज़्यादा प्रीफर करें। सबसे अच्छा जी के जी एस के लिए दोस्तों, जीके और जीएस के लिए सबसे अच्छी बुक आपको माना जाएगा। यदि थ्योरी पोर्शन पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए लूसेंट बुक होता है। लूसेंट बुक सभी एग्ज़ामों के लिए बेस्ट बुक माना जाता है। इसके साथ यदि ये आप लूसेंट बुक को पढ़ लेते हैं, लूसेंट बुक को पढ़ने के बाद आपको आता है एक स्पीडी की बुक जीके जीएस के लिए, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक दिया गया है। और प्रीवियस ईयर के जो एग्ज़ाम हैं, प्रीवियस ईयर के जो Railway के एग्ज़ाम कराए गए हैं, जैसे 2018 में एएलपी का कराया गया है, आरआरबी जेई का कराया गया है और group d के एग्ज़ाम कराए गए हैं। इसके सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अब जीके जीएस का एक ही जगह मिल जाएगा, वहाँ से आप अधिक से अधिक प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात रह गई कि आप प्रैक्टिस किस बुक से करें। दोस्तों, आपको प्रैक्टिस करने के लिए सबसे अच्छा बुक बताते हैं, दो बुक हैं, उसमें से आप यूथ पब्लिकेशन का ले लें प्रैक्टिस करने के लिए, इसलिए कि यूथ पब्लिकेशन का आपको प्रीफर, वहाँ पे आपको जो क्वेश्चन रहता है उसका समरी भी दिया रहता है, वहाँ पे आपका सॉल्यूशन भी दिया रहता है। यदि आप किसी क्वेश्चन फंसते हैं तो उसको देखकर तुरंत वहाँ से सॉल्यूशन देख सकते हैं। दूसरा नंबर पे आता है प्लेटफॉर्म की बुक, यह भी बेस्ट बुक है दोस्तों, इसको बुक को भी आप प्रैक्टिस में ला सकते हैं। इसमें हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं और इसमें मैथ, रीजनिंग, आपका मैथ हो जाएगा, रीजनिंग होगा, करंट अफेयर, जनरल अवेयरनेस के मिक्स क्वेश्चन है। यदि आप प्रैक्टिस अधिक से अधिक करते हैं तो आप group d का पैटर्न को समझ जाएंगे और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आप कवर करते हैं तो आप उसके जो group d का जो सिलेबस होता है उसको समझेंगे और भली भांति आप तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे तो ये group d को क्रैक करने का फार्मूला था कि कैसे आप क्रैक कर सकते हैं। दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.